सो गाइस अगर आप लोग OPPO A17 use कर रहे हैं और OPPO A17 में अगर आप लोगों को एप्लीकेशन इंस्टॉलेशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। देखिए, काफ़ी सारे रीजंस की वजह से आप लोगों को इस टाइप की प्रॉब्लम आ सकती है। प्ले स्टोर से अगर कोई भी दिक्कत आ रही होगी, प्ले स्टोर के ऊपर हमने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर दिया है, आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं। अधिकतर केसेस में हमें एप्लीकेशन इंस्टॉलेशन में प्रॉब्लम को आती है जब हम अपने फ़ोन में कोई भी एपीके को इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। तो अगर कोई भी एपीके अगर आप लोगों के फ़ोन में इंस्टॉल ना हो तो अधिकतर चांस है कि आप लोग अपने फ़ोन का वर्जन चेक करें। जैसे कि अभी जो वर्जन चल रहा है वो एंड्रॉयड ट्वेल्व चल रहा है, कलर ओएस ट्वेल्व चल रहा है, तो आप लोग अपने फ़ोन के वर्जन के हिसाब से उस एपीके को डाउनलोड करें, फिर इंस्टॉल करें। दिक्कत आप लोगों को कभी भी नहीं आएगी इंस्टॉलेशन में, ठीक है। देन एक और तरीका रहता है, आप लोग अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करेंगे, देन सर्च बार पे क्लिक करें और यहाँ पे हम सर्च करेंगे इंस्टॉलेशन सोर्स। इंस्टॉलेशन सोर्स हमने इस, हमने इस पर क्लिक कर दिया। देन जो भी आप लोग मतलब सॉफ्टवेयर से, फॉर एग्जांपल हम फायरफॉक्स यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे, अब इस सॉफ्टवेयर से अगर हम कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें, सबसे पहले उसका परमिशन को अलाउ करना पड़ेगा, तब जाके हम उस सॉफ्टवेयर से जो है कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा कोई भी एरर आते हैं, पर्टिकुलर एरर आते हैं, काफ़ी सारे एरर भी आते हैं, तो उनके ऊपर भी हमने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया है। आप लोग यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, आप लोग को हमारी वीडियोस देखने को मिल जाएगी। सो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.